हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो एक बार फिर नई वीडियो के साथ आए हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं लेंगे आपका। तो आज हम बताते हैं आपको दो एचपी की मोटर के बारे में। ये दो एचपी का पंप है, ये बड़ा पंप है, चार इंची के बोरिंग से पानी खींचता है और ये छोटे उस पर बोरिंग पे भी काम कर जाता है, बड़े बोरिंग पे भी काम कर जाता है। ये सूंडवा है हमारा, ये बता चेंज करना है, होजिंग जो है इसकी ये चेंज करनी पड़ती है, बाकी सारा सिस्टम वही रहता है। तो कभी भी आपके सामने अगर इस तरीके के मोटर वगैरह आती है तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है। हमारी वीडियो देखने के बाद आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। तो आज हम बताने वाले हैं इस मोटर के पूरे बारे में, क्योंकि इसकी पूरी जानकारी देंगे आपको। प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। आप लोग लाइक नहीं करते हो वीडियो को, वीडियो एंड तक नहीं देखते हैं, ताकि आपकी समझ में कैसे आएगा ये बताइए आप। जब तक आप वीडियो को एंड तक नहीं देखेंगे आपकी समझ में अच्छे से नहीं आएगा। तो प्लीज़ दोस्तों रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे, वीडियो को ज़रूर एंड तक देखें ताकि आपकी समझ में प्रॉपर तरीके से आ जाए। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, इस पर इसकी हमने पिछली वाली प्लेट खोल ली है इस टाइम पे। हमने ये देखी है मोटर, तो ये मोटर बिल्कुल पूरी तरह सड़ चुकी है, ख़राब हो गई है, पूरी फूक चुकी है ये बिल्कुल। अब ये फूकी किस कारण है वो भी हम आपको बताएंगे दोस्तों। तो सबसे पहले हम करना क्या है, इसकी जो कंडेंसर वगैरह इसको हटाएंगे और इसको जो है स्टार्टिंग वगैरह और रनिंग वगैरह चेक करेंगे, क्या इसकी पोजीशन है, कौन सी स्लाइड में है, क्या चीज़ है ये। तो ये 2800 आरपीएम में मोटर बंधी हुई है और 24 सलाड मोटर है। और सबसे पहली बात इसका जो हम इसकी हकीकत जानेंगे बांधने से पहले, इसकी ये इसकी जो आ, मतलब ये winding है किस वजह से ख़राब हुई। तो हमने ये आ, पता किया ये मोटर जाम होने पे जो है ये ख़राब हुई है, क्योंकि जाम किस वजह से हुई, इन इन लोगों ने जो है मतलब ये मोटर रख, मतलब बरसात में पानी की तो कमी मतलब रहती नहीं है, उसकी वजह से इन्होंने मोटर उठा के रख दी थी, जिसकी वजह से रखी रखी ये मोटर जाम हो गई है। जाम होने के बाद में इन्होंने बोरिंग पे सेट करी है मोटर, सेट करने के बाद में इन्होंने करंट लग दिया उसको, तो मोटर बराबर तरीके से हमारी नहीं घूम पाई है, मतलब उठी नहीं है, स्टार्टिंग कंडीशन नहीं हुई है। तो इन्होंने वायर लगे रहने दिया है कि अब ना उठेगी, थोड़ी देर में उठेगी, वोल्टेज डाउन है, ऐसे करके ही मतलब काफ़ी टाइम इसके अंदर करंट जाता रहा। उसके बाद में ये मोटर ने हमारा काम नहीं किया, तो ये इसकी जो है मतलब लोडिंग वगैरह हमारी बैठ चुकी है, स्टार्टिंग हमारी सही निकली है, ये लोडिंग जो है हमारी रनिंग जो winding है हमारी ये ख़राब हो गई है। तो हमें इसको करना है वाइंड। ये हमने ये इसकी जो मोटर वगैरह के जो वायर है हमारा कॉपर वायर है, ये हमने निकाल लिया है इसमें से। अब मेन चीज़ आती है इसकी winding. Winding किस हिसाब से करना है, इसके अंदर कौन सी पिच रखनी है, कितने का शेड बनाना है और इसमें कौन से नंबर का गेज रखना है हमें और कितने कितने टन वगैरह रखने हैं इसके अंदर, वो चीज़ मेन होती है दोस्तों। ये शायद आपको जानकारी मुश्किल मतलब नहीं होगी, तो आज हम बताते हैं इस चीज़ के बारे में पूरी तरीके से। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, प्लीज़ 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 रिक्वेस्ट कर रहे हैं आप लोगों से, वीडियो ज़रूर एंड तक देखें ताकि आपकी समझ में अच्छे से आ जाए। बहुत मतलब अच्छे से आज समझाने वाले हैं दोस्तों। तो हमने क्या किया है, इसकी जो है हमने ये मोटर काटने के बाद में इसमें जो है जे जो डेटा है इसका 21 डबल से बनी हुई है, 21 नंबर डबल वायर से बंधी हुई है ये रनिंग इसकी, और 21 नंबर की जो है मतलब स्टार्टिंग है इसकी। तो उसमें स्टार्टिंग में टन है हमारे पचपन साठ, यही मतलब रन हमारा जो रिकॉर्ड था यही है। कंपनी का रिकॉर्ड भी सैंपल मतलब लगभग सेम ही होगा। और जो हमारी रनिंग की जो कॉइलें वगैरह हैं, चार का सेट है हमारा, और इसमें जो टन हमने रखे हैं तेईस, पच्चीस, अट्ठाईस, तीस, तेईस, पच्चीस, अट्ठाईस, तीस का हमने एक एक कॉइल मतलब चार चार का सेट बनाने के बाद में हमने ये मोटर के अंदर डाल दिया है। अब हमारी मोटर हो चुकी है बिल्कुल बंद कर रेडी। अब इसकी टेपिंग वगैरह हमने कर ली है। अब इसकी बारी आती है पेपर दबाने की। पेपर इस टाइम हमने ये फर्मे की मदद से इसमें जो जो हल्के हल्के से जो पेपर इसके बैठाए हैं, पेपर बैठाने बहुत, तो हमने इसके पेपर वगैरह इस टाइम बिल्कुल बिठा लिए हैं। अब पेपर दबाने के बाद में इसकी जो फिटिंग है वो भी करके बताएंगे। इस पर हम सबसे पहले करेंगे डॉक्टर वैद का वार्निश। वार्निश से क्या होता है, वार्निश का बहुत बड़ा लाभ है। वार्निश अगर आप नहीं डालेंगे तो आपकी मोटर के शॉर्टिंग होने के चांस बढ़ जाते हैं, क्योंकि वार्निश जो है इसकी जो ताकत है वो बढ़ जाती है, जिसकी वायर इधर उधर होती हैं वो चिपक जाती हैं आपस में, वो शॉर्ट होने के जो चांसेस हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। तो सबसे पहले हमने इसका रूटर वगैरह का इसका जो रेगमाल वगैरह मारने के बाद में इसको अच्छे से ग्रीसिंग वगैरह वायरिंग को करने के बाद में इसकी हम फिटिंग बिठाएंगे। तो फिटिंग बिठाते समय आपको ध्यान देना है इसकी जो प्लेट है उसमें जो डस्ट वगैरह लगी होती है उसको भी अच्छे से साफ़ कर लें, ताकि मतलब मोटर चलाने में आसानी हो और मोटर बिल्कुल हमारी बरकरार अच्छे तरीके से काम करे, बिल्कुल फ्री हो। तो मोटर जो है हमने इस टाइम पर कर ली है फिट। अब बारी आती है इसकी टेस्टिंग की। टेस्टिंग किस हिसाब से करनी है, इसमें जो चार वायर निकल के आई हैं हमारी, तो सबसे पहले हमें एक स्टार्टिंग और रनिंग मेन बना लेनी है और दो वायर एक रनिंग की और एक स्टार्टिंग की कैपेसिटर पर लगाने के बाद में हमें एक वायर मेन जो उस पर जो हमने मोटर की मेन बनाई थी उस पर देना है करंट, और दूसरी वाली जो रनिंग वाली जो वायर है हमारी उस पर आरपीएम चेक करनी। पूरी तरीके से ये सील वगैरह लगी हुई इसमें पूरी तरीके से काम नहीं करेगी। हमें इसके आरपीएम चेक करने की लेफ़्ट और राइट में किस तरीके से घूम रही है, हमें राइट में इसके कनेक्शन करने हैं ताकि मोटर जाते ही पानी उठा ले। अभी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें दोस्तों। Thank you very much.